अभी मैंने आरआरबी मुजफ्फरपुर इसकी साइट ओपन की है। यहाँ पे मैं आपको कुछ चीज़ें दिखाना चाहूँगा कि चेयरमैन आप देख सकते हैं श्री मनीष चंद्र जी, ये आरआरबी मुजफ्फरपुर के चेयरमैन हैं। अब मैं क्यों बोला हूँ इनके बारे में, क्योंकि अभी मैं आपको एक क्लिप शो करूँगा, दो क्लिप्स हैं जिसमें उन्होंने सबसे पहली बात CBT 2 के बारे में बात किया है कि जो CBT 2 है वो एग्ज़ाम अपने तय समय पे होगा या नहीं, और दूसरा उन्होंने नॉर्मलाइजेशन के बारे में भी बात किया है। और इससे ये चीज़ें भी आपके मन में क्लियर हो जाएंगी कि रेलवे रिवाइज रिजल्ट के बारे में अपनी सोच क्या है और क्या उसके चांसेस हैं या नहीं है। मैं अपनी तरफ से कोई भी चीज़ों को नहीं रखूँगा, बाकी आप खुद भी समझदार हैं। अभी यहाँ पे पहले रिकॉर्डिंग प्ले होगी जिसे आप सुन सकते हैं।
टाइमिंग तो मैं नहीं बता पाऊंगा, बट जो CBT one, CBT 1 का रिजल्ट निकला है तो CBT 2 का एग्जाम जो है हम लोग 14 फरवरी से 18 फरवरी के बीच 2022 में करेंगे, मतलब करीब एक महीने से कम टाइम बाकी है। और इसके बाद हम लोग हर संभव कोशिश करेंगे कि CBT 2 का रिजल्ट 15, तो बिना, बिना नॉर्मलाइजेशन के काम हो ही नहीं सकता। हालांकि हम लोग ट्राई कर रहे हैं CBT 2 में कि इस तरह से एग्जाम कराएं कि नॉर्मलाइजेशन की नौबत ना आए। सिद्धार्थ
सर, ये आपने बड़ी
देखिए, आपने दोनों, अ, क्लिप्स को देख लिया होगा। पहले में उन्होंने क्लियर कट बोल दिया है कि हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि CBT, अ, जो 2 है उसका एग्ज़ाम ले लिया जाए, और रिजल्ट के बारे में भी वो बीच में क्लिप कट गई थी, लेकिन उन्होंने 15, अ, मार्च के अराउंड बोला था, बट बीच में जो क्लिप है वो कट चुकी थी तो उसका आपको क्लैरिटी से नहीं सुन पाया होगा। एंड ये भी उन्होंने कहा कि हम कोशिश करेंगे कि CBT 2 में नॉर्मलाइजेशन ना हो और एक ही दिन में सारे पेपर हो जाएं। अच्छी बात है कि अगर नॉर्मलाइजेशन का इशू हुआ है, I don't think कि नॉर्मलाइजेशन का कोई भी इसमें होने वाला है। हो सकता है कि किसी एक दिन जो लेवल 5 के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए हो सकता है कि 2 दिन एग्जाम हो और उसमें भी उतना वेरिएशन देखने को नहीं मिल सकता। बाकी मुझे जहाँ तक लगता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है नॉर्मलाइजेशन जैसी चीज़ CBT 2 में। बाकी comment सेक्शन में आप जो भी कुछ सोचते हैं वो बता सकते हैं। मैं फिर से आपको बता दूं कि केवल कुछ परसेंट चांस है, ओनली बहुत ही कम परसेंट चांस है कि हो सकता है भाई इलेक्शन को देखते हुए आपके एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया जा सकता है, वो भी केवल उन स्टेट्स के लिए जहाँ पे इलेक्शन है। उसके अलावा, अ, I don't think कि अब कोविड के कारण अगर कोई बंदा आपसे बोल रहा है कि एग्ज़ाम 101% पोस्टपोन होगा, 101% पोस्टपोन होगा, तो भाई ये आपकी इच्छा है कि आप उस पर बिलीव करके अपना CBT 1 आपने क्वालिफाई किया उसको आप बर्बाद करना चाहते हैं, तो it's your choice. बाकी मैं अब नहीं मानता हूँ कि कोई भी एग्ज़ाम आपके पोस्टपोन होंगे, क्योंकि अभी एसएससी की तरफ से भी क्लियर कट इंडिकेशन है कि भाई उसके एग्ज़ाम हो रहे हैं।
चाहे कुछ भी हो, तो 28 और 29 को एसएससी के एग्ज़ाम हो रहे हैं, 6 तारीख को डिस्क्रिप्टिव हो रहा है, तो समय I P S P O हो रहा है, I P S clerk हो रहा है, सब कुछ जो सेंट्रल लेवल के एग्ज़ाम्स हैं वो हो रहे हैं। सीटेट का एग्ज़ाम हो चुका है। तो ऐसे में अगर बहुत ड्रेस्टिकली सिचुएशन एकदम आउट ऑफ कंट्रोल हो जाए तो फिर वही बात दूसरी है, बट इस हिसाब से अब आप नहीं बोल सकते कि आपका exam postpone होगा। बाकी आपकी इच्छा है कि आपको पोस्टपोनमेंट की वीडियोस में या पोस्टपोनमेंट में अपना टाइम लगाना, डेफिनेटली आप लगा सकते हैं। किसी भी यूट्यूब किसी भी यूट्यूबर का इससे कोई भी लॉस नहीं होने वाला। हालांकि पोस्टपोनमेंट के अगेंस्ट बोलने पे गालियाँ काफ़ी ज़्यादा मिलती हैं एंड सब्सक्राइबर लॉस और भी बहुत सारे व्यूज़ लॉस सब कुछ होता है, बट जो बात मुझे जहाँ तक सही लगती है वही मैं आपके सामने रखूँगा। Have nice day.